Welcome to GK GS with Manish sir. आज 10 January 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में स्पिरिट ऑफ माइलापुरम पुरस्कार किसने जीता? तो यह जीता मद्रास संस्कृत कॉलेज ने और मद्रास संस्कृत कॉलेज की शुरुआत हुई थी 2006 में। अगला प्रश्न है, भारत का पहला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य कौन बना है? तो केरल बना है भारत का पहला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य। और सबसे अधिक साक्षरता दर जो आपका है वो किसका है? तो केरल का ही है। अब साथियों आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि 100% एलपीजी कनेक्शन वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? और साथियों छत्तीसगढ़, तो छत्तीसगढ़ में आपका है चित्रकूट झरना, जिसको बोलते हैं भारत का नियाग्रा जलप्रपात। और पंजाब में है हरिके झील जो आपका है वो पंजाब में है। और राजस्थान में आपका सांभर झील है राजस्थान में। साथियों लोनार झील कहाँ पर है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब केरल में हुआ है तो केरल, केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल के गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन। केरल में राज्यसभा 9 है और लोकसभा 20 है। साथियों महाराष्ट्र में राज्यसभा और लोकसभा कितना है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। पराम्बिकुलम नेशनल पार्क केरल में है। पेरियार नेशनल पार्क केरल में है। साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो केरल में है। ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बना। संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब केरल ने पश्चिम बंगाल को हराकर जीता। राज्य का पहला वैज्ञानिक पक्षी एटलस केरल को मिला। देश की पहली पेपरलेस हाईकोर्ट बनी केरल हाईकोर्ट। और अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो केरल बना है अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य। जीएसटी चोरी को रोकने के लिए लक्की बिल ऐप किसने लॉन्च किया? तो केरल ने लॉन्च किया। पुनुमद्दा झील में नेहरू बोट रेस का आयोजन हुआ। महिलाओं के अनुकूल पर्यटन परियोजना की शुरुआत कहाँ हुई? तो केरल में हुई। ट्रैक एशिया कप 2022 साइकिल टूर्नामेंट की मेजबानी कहाँ किसने की? तो केरल ने की। धर्मदास भारत का पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना है। इंडियन लाइब्रेरी कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो केरल में हुआ। और साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो केरल में है, यहाँ पर पक्षियों की 141 प्रजातियां मिली है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 की शुरुआत भारत के किस शहर में हुई? तो अहमदाबाद में हुई। और अहमदाबाद किस रिवर के किनारे है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अब दिल्ली, तो दिल्ली है यमुना रिवर के किनारे। बेंगलोर में है आपका बनरघट्टा जैविक उद्यान। और पुणे में आपका भारतीय मौसम वेधशाला जो आपका है वो पुणे में है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? तो दिल्ली में है। और दिल्ली किस रिवर के किनारे है? तो यमुना रिवर के किनारे है दिल्ली साथियों। साथियों आगरा भी आपका यमुना रिवर के किनारे है और मथुरा भी आपका यमुना रिवर के किनारे है।
अब जो ये पतंग महोत्सव था, थीम क्या था इसका? तो थीम था एक धरती एक परिवार एक भविष्य पर आधारित। इस महोत्सव में अड़सठ अड़सठ देशों के करीब 125 पतंग उड़ाने वाले ने हिस्सा लेंगे साथियों। और इसका उद्घाटन उद्घाटन किसने किया? तो इसका उद्घाटन किया गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल ने इसका उद्घाटन किया। अब गुजरात तो गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, गुजरात के गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत, गुजरात के मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र भाई पटेल और गुजरात में राज्यसभा 11 है और लोकसभा 26 है। गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में है, नल सरोवर अभ्यारण्य गुजरात में है, पोरबंदर लेक वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो गुजरात में है पोरबंदर लेक वन्यजीव अभ्यारण्य। और ब्लैक बक नेशनल पार्क भी आपका गुजरात में है। डिफेंस एक्सपो के बारहवें संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ? तो यह हुआ गुजरात में। कहाँ हुआ? तो गुजरात में। बालिका पंचायत शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो गुजरात बना है। ड्रोन द्वारा इंडिया पोस्ट मेल डिलीवरी करने वाला भारत का पहला राज्य गुजरात बना। देश की पहली न्यायिक की घड़ी गुजरात हाईकोर्ट में लगाई गई। साथियों, भारत का पहला पेपरलेस हाईकोर्ट कौन बना है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर ये लोथल में बनाया जाएगा साथियों, और लोथल सिंधु घाटी सभ्यता का एक स्थान भी है, तो लोथल किस रिवर के किनारे है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अखिल भारतीय मौसम अखिल भारतीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो यह हुआ गुजरात में आयोजन, अखिल भारतीय सम्मेलन का आयोजन। गुजरात का मेहसाणा जिला में मोडेरा गांव को भारत का ट्वेंटी फोर इंटू सेवन सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया गया। गुजरात ने अपने सभी जिलों में फाइव जी सर्विस शुरू किया है और इसी के साथ यह पहला पहला ऐसा राज्य बन गया भारत का जिसने अपने सभी जिलों में फाइव जी सर्विस शुरू किया। और गुजरात विधानसभा के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो शंकर चौधरी बने हैं। साथियों, गुजरात में विधानसभा सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो इसके एमडी एंड सीईओ बने हैं सुरेंद्र चावला बने हैं पेटीएम पेमेंट बैंक के एमडी एंड सीईओ। साथियों, पेटीएम तो पेटीएम का हेडक्वार्टर है नोएडा में, और पेटीएम की स्थापना कब हुई और पेटीएम के चेयरमैन कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। साथियों, और भी जैसे अध्यक्ष बदले हैं तो देखते हैं कौन कौन से अध्यक्ष महत्वपूर्ण वाले आपके एग्जाम के लिए हैं। Table tennis of India federation की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? तो मेघना हलावत बनी। भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंधक निर्देशक कौन बने? तो वी सुरेश कुमार बने भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंधक निर्देशक। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो अनिल कुमार लाहौटी बने हैं। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? राजीव लक्ष्मण करिंदकर बने हैं। Institute of cost accountant of India के अध्यक्ष बने हैं विजेंद्र शर्मा। नबार्ड, साथियों ये एग्जाम के लिए आपका बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। नबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो साजी के जी साजी के बी बने हैं नबार्ड के नए अध्यक्ष। साथियों, नबार्ड का हेडक्वार्टर है मुंबई में। नाबार्ड की स्थापना कब हुई? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अशोक लीलैंड के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो सीनू अग्रवाल बने हैं। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के प्रबंधक निर्देशक कौन बने हैं? तो विनेश सीसा बने हैं और इसका हेडक्वार्टर है गुजरात के आनंद नामक स्थान पर। बम्बई स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं? तो सुब्रमण्यम राममूर्ति बने हैं बम्बई स्टॉक एक्सचेंज के नए एमडी एंड सीईओ।
अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मनरेगा श्रमिकों को पेंशन प्रदान करने के लिए कल्याण बोर्ड का गठन किया है? तो मनरेगा श्रमिक को पेंशन प्रदान करने के लिए केरल राज्य सरकार ने कल्याण बोर्ड की स्थापना की है साथियों। साथियों अब केरल, तो केरल की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम है। केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनरई विजयन। और केरल में राज्यसभा 9 है तथा लोकसभा 20 है। साथियों अभी मैंने जस्ट बताया केरल के बारे में, तो केरल में कौन कौन से नेशनल पार्क है? तो पेराम्बिकुलम नेशनल पार्क केरल में है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान केरल में है, साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो केरल में है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में केविन मैकार्थी किस देश के प्रतिनिधि सभा के स्पीकर चुने गए हैं? तो अमेरिका के प्रतिनिधि सभा के स्पीकर जो चुने गए हैं वो चुने गए हैं केविन मैकार्थी। साथियों मैंने बताया था ब्रिटेन के बारे में आपको कि ब्रिटेन ने आपका एविएशन पैसेंजर चार्टर लॉन्च किया था ब्रिटेन ने। फ्रांस में साथियों आपका एफिल टावर जो आपका है वो फ्रांस में है। और जापान में पहली बार परमाणु बम जो गिराया गया था वो कब गिराया गया था? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि जापान में पहली बार परमाणु बम कब गिराया गया था और किस देश के द्वारा गिराया गया था और उस परमाणु बम का नाम क्या था। तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब जो ये सदस्य जो बने हैं आपके वो रिपब्लिकन पार्टी के सदस्य हैं साथियों। अब अमेरिका में है येलो स्टोन नेशनल पार्क अमेरिका में है। अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है फ्रंटियर जो जापान के फुगाकू को पीछे छोड़ा है। साथियों जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे एक जिनका हाल ही में निधन हो गया है, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम शिंजो अबे था, जिनका हाल ही में मृत्यु हो गई, निधन हो गया साथियों, इनकी हत्या कर दी गई थी। तो आपको बताना है जापान के वर्तमान में प्रधानमंत्री कौन है। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला अश्वेत जज कौन बनी है? तो केतनजी ब्राउन जैक्सन बनी थी सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला अश्वेत जज। ब्रज प्रहार सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच होता है। युद्ध अभ्यास सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच होता है। टाइगर ट्रंप अभियान ये भारत और अमेरिका के बीच हुआ। उनचासवीं समांतर रेखा अमेरिका और कनाडा के बीच है। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति था रॉबर्ट पियरी और चंद्रमा पर उतरने वाला प्रथम व्यक्ति था कौन? तो नील एंगस्ट्रॉम। और संविधान लिखने वाला पहला देश कौन है? तो अमेरिका है संविधान लिखने वाला पहला देश। ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील जो अमेरिका में है। महात्मा गांधी के जीवन पर समर्पित गांधी संग्रहालय खोलने की घोषणा किसने की? तो अमेरिका ने की। एना वे वोंग अमेरिका की मुद्रा पर छपने वाली पहली एशियाई महिला बनी। साथियों एशियाई देश कितने हैं? कि एशिया में, एशिया कॉन्टिनेंट में कितने देश हैं? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। चीन के हुआवे और जेडटीई कंपनी पर अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है। अमेरिकी वित्त मंत्री जेनेट येलेन और लिन मोलवेरा का बैंक नोट जारी किया गया है जिसपे इन दोनों का हस्ताक्षर है साथियों। परमाणु संलयन में सफलता की घोषणा किसने की है? तो अमेरिका ने की है साथियों। और अमेरिका ने मधुमक्खियों के लिए एक नई टीका की शुरुआत की है। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में बीसीसीआई के नए चयन समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो बीसीसीआई के नए चयन समिति के अध्यक्ष जो बने हैं आपके, वो बने हैं चेतन शर्मा। कौन बने हैं? तो चेतन शर्मा बने हैं। अब देखो और अन्य सदस्य कौन कौन बने हैं? तो शिव सुंदर दास बने हैं, सुब्रतो बनर्जी बने हैं, सलील ओकेला बने हैं और श्रीधरन शरथ बने हैं। यानी कि साथियों नई सिलेक्शन टीम के जो अध्यक्ष आपके चेयरमैन जो बने गए बनाए गए हैं वो चेतन शर्मा को बनाया गया है। शिव सुंदर दास, सुब्रतो बनर्जी, सलील ओंकला और श्रीधर शरथ, ये सब जो आपके हैं ये इसके सदस्य हैं साथियों। अब साथियों बीसीसीआई, तो बीसीसीआई की स्थापना कब हुई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है और इसके चेयरमैन कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अगला प्रश्न है आपका, देश का पहला कोयला गैस आधारित तलचर उर्वरक संयंत्र किस वर्ष शुरू होगा? तो यह शुरू होगा साथियों आपका 2024 में, अर्थात अगले साल यह शुरू हो जाएगी साथियों आपका। और यह देश का पहला गैसीकरण आधारित तलचर उर्वरक संयंत्र है आपका। तलचर में साथियों है, तो तलचर कहाँ पर है? तो तलचर है ओडिशा में। ओडिशा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक हैं। ओडिशा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। ओडिशा में राज्यसभा 10 है और लोकसभा 21 है। चिल्का अभ्यारण्य ओडिशा में है। सिमलीपाल अभ्यारण्य ओडिशा में है। गहिरमठ वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में है। भितरकनिका नेशनल पार्क कहाँ पर है? तो ओडिशा में है भितरकनिका नेशनल पार्क। बैसीपल्ली वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में है। बद्रमा वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में है। साथियों फिर से रिवीजन करते हैं आपका। तो चिल्का अभ्यारण्य कहाँ पर है? ओडिशा में है। सिमलीपाल अभ्यारण्य कहाँ पर है? ओडिशा में है। गहिरमठ वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? ओडिशा में है। भितरकनिका नेशनल पार्क, बैसीपल्ली वन्यजीव अभ्यारण्य और बद्रमा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो ओडिशा में है। और ओडिशा के गवर्नर कौन है? तो गणेशी लाल है। नंद कानन वन्यजीव अभ्यारण्य ओडिशा में है। सप्तकोसिया जॉर्ज या सप्तकोसिया बाघ रिजर्व ये ओडिशा में है। और करलापट वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ओडिशा में है। ओडिशा में है गंजम जिला, जो भारत का पहला बाल विवाह मुक्त जिला बना है। बाली यात्रा, नुआखाई महोत्सव, चंदन यात्रा और रज महोत्सव कहाँ होता है? तो ओडिशा में होता है। ट्रेन की चपेट में आने वाले हाथियों की मौत को रोकने के लिए हैंगिंग सोलर फेंसिंग लगाने की घोषणा ओडिशा ने की है। फुटबॉल फॉर ऑल पहल शुरू किया है ओडिशा ने फीफा के सहयोग से। FIFA federation international de football association. साथियों अभी जो 2022 का जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है ये कहाँ हुआ है? कतर में हुआ है। 2026 का कहाँ होगा? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। फीफा के जो चेयरमैन है आपके वो ज्ञानी इन्फेंटिनो है। किसान क्रेडिट पोर्टल सफल की शुरुआत किसने की? तो ओडिशा ने की। किसान क्रेडिट पोर्टल सफल की शुरुआत। 2023 तक अपने राज्य को झुग्गी मुक्त करने की घोषणा ओडिशा ने की है। और लंपी त्वचा रोग का निःशुल्क टीकाकरण करने की घोषणा किसने की है? तो ओडिशा ने की है। और लंपी त्वचा रोग जो होता है आपका वो मवेशियों में होता है।
विजेंट वाहनों की प्रक्रिया करने वाला भारत का पहला राज्य ओडिशा बना। और भगवान बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम ओडिशा का ओडिशा में बना है और यह भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम तो है ही, साथ साथ विश्व का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम जो आपका है वो भगवान बिरसा मुंडा स्टेडियम है। अब साथियों ओडिशा में बना है, ओडिशा के किस जगह में बना है ये? तो राउरकेला में बना है। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि जातिगत जन-, जनगणना करने वाला भारत का तीसरा राज्य कौन बना है? तो बिहार बना है। पहला कौन बना? राजस्थान। दूसरा कौन बना? कर्नाटक। और तीसरा कौन बना? तो बिहार बना साथियों। बिहार में साथियों एक डैम बनाया गया है, रबर डैम, जो भारत का पहला रबर डैम है साथियों। तो ये बिहार के किस रिवर पे बनाया गया है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। आज का आपका प्रश्न है, भारत के 79वें ग्रैंड मास्टर 2023 कौन बने हैं? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।